दोस्टो क्या आपको पता है कि अमरान खान ने अपने क्रिकेट करियर में एक बार भी नो बॉल नहीं करवाई। वेडियो में आगे बढ़ने से पहले वेडियो को लाइक और चीनल को सबस्क्राइब कर लें। अमरान खान जो की पाकिस्तानी सियासत दान है लेकिन पॉलिटिक्स से पहले वो क्रिकेट की वज़ा से बहुत ज्यादा मशूर थे। उन्होंने अपने करियर का आगाज 1901 में किया और अपनी मेहनत के बल बोते पर वो एक अच्छे आल राउंडर और काम्याब की बटन बने तो अब बात करते हैं उनके करियर की। अमरान खान ने 48 टेस्ट मच्छी स्खीले जिसमें उन्होंने 1944-45 फूट बॉल्ल्स करवाई और 362 विकेट्स हासिल की। उन्होंने अपनी बेस्ट बॉलिंग में 58 रन्स देकर 5 वक्ते हासिल की और ICC टेस्ट रैंकिंग में नमबर वन रहे। अमरान खान ने 126 इनिंग्स खील कर 3870 रन्स बनाएं उनका हिगहस्ट स्कोर 136 रहा। उन्होंने 6 सेंचरीज और 18.5 सेंचरीज बनाएं जिसमें 383 चुके और 55 के लगाएं वो 25 बार नॉट आउट रहे और 11 बार मैन अफ दे मैच का इवार्ड हासिल किया। ICC रांकिंग में वो 9-12 पर रहे। अमरान खान ने 133 इनिंग्स में 7-4-6-1 बाल्स करवा कर 112 वक्ते हासिल की उनकी बेस्ट बालिंग 14 रन्स पर 6 वक्ते थी। ICC रांकिंग में वो नंबर 4 पर रहे। अमरान खान ने ODI मैचेज में ओसिफन इनिंग्स खीली जिसमें 3-8-7-9 रन्स बनाए और उनका बेस्ट स्कोर 103 नॉट आउट रहा। जिसमें 1 सिंचरी और 19 हाफ सिंचुरी थी। उन्होंने 200 पे ट्यू चोके और 45 चके भी लगाए। 40 बार नॉट आउट रहे। 13 बार उन्हें Man of the Match का इवार्ड भी दिया गया और ICC में उनकी रैंकिंग नंबर 11 रही। अमरान खान ने Arlys Test Matches में पाकिस्तानी टीम की कप्तानी की जिसमें 14 मीच जीते और 8 मीच हारे। अमरान खान ने 189 OD आई मच्छेस में पाकिस्तानी टीम की कप्तानी की जिसमें 75 मीच जीते और 89 मीच हारे अमरान खान का सबसे बड़ा कारनामा 1990 पाउंड का वर्ल्ड कप जीतना था उन्होंने पहली मरतबा पाकिस्तान के लिए वर्ल्ड कप जीता जो आज तक कोई पाकिस्तानी कप्तान नहीं कर पाया वेडियो को लाइक और चीनल को सबस्क्राइब लाजमी करें और अमरान खान के बारे में आपकी किया राय है कमेंट में जरूर बताएं